जय हिंद। इस वीडियो में pmc fincorp लिमिटेड कंपनी के बारे में बात करेंगे। देखिए, pmc fincorp का शेयर प्राइस काफ़ी दिनों से नीचे की तरफ जा रहा है, अर्थात डाउन ट्रेंड में है। तो जो लोग ऊपरी लेवल पर बाई करके फंसे हैं उनके लिए चिंता की बात है, और चिंता में है भी, तभी बहुत सारे लोगों की क्यूरी थी कि इसके ऊपर वीडियो लेकर आइए, तो एक वीडियो लेकर इस पर हाजिर है। और इस वीडियो में बताऊंगा कि शेयर प्राइस और कितने दिनों तक नीचे की तरफ ही रहेगा, ऊपर उठने के क्या चांसेज हैं, कंपनी का बिजनेस मॉडल और इसका फंडामेंटल के हिसाब से क्या नए लोगों को इसमें एंट्री लेना चाहिए या अभी जो लोग पहले से ही बाई करके फंसे हैं उन्हें भी निकल जाना चाहिए। इन्हीं सब मुद्दों पर एकदम आसान भाषा में इस वीडियो में बात होगी, बस आप लास्ट तक बने रहिए। आइए शुरू करते हैं। देखिए, pmc fincorp जो लिमिट pmc fincorp लिमिटेड जो कंपनी है, ये एक फाइनेंस सेक्टर की कंपनी है, अर्थात ये फाइनेंशियल प्रोडक्ट का डिस्ट्रीब्यूशन और मार्केटिंग का काम करती है। इसके अलावा कंपनी stock market में भी डीलिंग और इन्वेस्टमेंट करती है। स्टॉक देखिए, फाइनेंस सेक्टर की जो कंपनियां होती है ज़्यादातर इनका यही काम होता है कि एक ऐसी जगह पैसा लगाए जहाँ से उनको ब्याज के तौर पर रिटर्न मिले और उनसे इनका रेवेन्यू जनरेट होता है। इसके अलावा भी छोटी बहुत अलग अलग कामें करती रहती हैं। अब देखेंगे इस कंपनी का जो मार्केट कैप है दो सौ बावन करोड़ रुपए का है, अर्थात पेनी स्टॉक तो है ही, लेकिन पेनी स्टॉक में थोड़ी ऊपरी लेवल की कंपनी है। और शेयर प्राइस देखेंगे तो चार रुपये पचासी पैसा है आज के दिन का शेयर प्राइस है, और देखिए डाउन जा रहा है, उससे तो डाउन काफ़ी दिनों से जा रहा है। अब समझेंगे, हाई लगा चुका है ग्यारह रुपये अड़तालीस पैसा का। देखिए, अभी जिसका शेयर प्राइस चार रुपये पचासी पैसा है, एक समय में इसने लगभग साढ़े ग्यारह रुपये का हाई भी बनाया था, और हाई कोई दो चार साल पहले नहीं बनाया था, अभी इसी साल जनवरी 2022 में अपना ग्यारह रुपये अड़तालीस पैसा का इसने हाई बनाया था। और उसके बाद देखेंगे तो अठारह जनवरी से इस कंपनी का शेयर प्राइस डाउन जाने लगा, जो अट्ठाईस फरवरी तक लगातार डाउन गया, यानी कि एक माह दस दिन तक कंपनी का शेयर प्राइस डाउन ट्रेंड में रहा। और इस दौरान इसका शेयर प्राइस ग्यारह रुपये अड़तालीस पैसा से कम होकर रह गया सिर्फ चार रुपये सात पैसा तक, यानी कि करीब करीब डेढ़ माह में यह लगभग साठ परसेंट टूट चुका है। अट्ठाईस फरवरी के बाद से फिर शेयर प्राइस ऊपर की तरफ जाने लगा, यानी कि अप ट्रेंड स्टार्ट हुआ। कितने दिनों देखिए, कोई भी स्टॉक लगातार दो माह चार माह तक नीचे की तरफ ही नहीं रहता है, बीच बीच में उठता भी है। पंद्रह मार्च तक लगातार अट्ठाईस फरवरी से पंद्रह मार्च तक कंपनी का share price up trend graph में रहा। इस दौरान चार रुपये सात पैसा से इसका शेयर प्राइस बढ़कर छः रुपये संतावन पैसा तक आया, लेकिन 15 मार्च के बाद से फिर कंपनी का शेयर प्राइस डाउन जाने लगा, जो कि अभी तक डाउन ट्रेंड में ही है। और इस दौरान देखेंगे तो छः रुपये संतावन पैसा से प्राइस कम होकर चार रुपये पचासी पैसा तक रह गया और अभी भी नीचे की तरफ ही जा रहा है। तो अब सवाल है कि और कितना नीचे जा सकता है, तो इसके लिए हम सपोर्ट लेवल देखना होगा। तो देखिए, इसका जो पहला सपोर्ट लेवल है पाँच रुपये दो पैसा का है और अभी शेयर प्राइस है चार रुपये पचासी पैसा, यानी कि जो पहला सपोर्ट लेवल था, था इसका पाँच रुपये दो पैसा का, उसको इसने ब्रेक कर दिया है। अब दूसरा जो इसका स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल है चार रुपये सात पैसा का है। अगर यहाँ पर भी शेयर प्राइस आकर नहीं ठहरता है तब संभावना है कि शेयर प्राइस तीन रुपये के आसपास भी जा सकता है। हालांकि उतना नीचे जाने के चांसेज नहीं है, क्योंकि देखिए आर एस आई अभी है बयालीस, तो अगर ओवरऑल बात करें तो आर एस आई ऊपर ही जाएगा, क्योंकि काफ़ी दिनों से स्टॉक नीचे की तरफ जा रहा है। तो जब आर एस आई ऊपर जाएगा तो शेयर प्राइस भी ऊपर ही जाएगा। अब अगर रेजिस्टेंस लेवल की बात करें तो देखेंगे पहला रेजिस्टेंस लेवल है पाँच रुपये उन्नीस पैसा और दूसरा रेजिस्टेंस लेवल रहेगा पाँच रुपये पैंतीस पैसा। हालांकि अभी मान के चलिए कि कम से कम क्वार्टर फोर के रिजल्ट आने तक share price down trend graph में ही रहेगा।
अब समझिए, एक सप्ताह में कंपनी का share price मतलब एक सप्ताह में कुछ कमा के नहीं दिया है, एक माह का रिटर्न भी इसका निगेटिव में ही है, छः माह का रिटर्न भी कंपनी का निगेटिव में चला गया। अब बचा है साल भर का रिटर्न। अगर ऐसे ही दो माह तक मतलब क्वार्टर फोर का रिजल्ट आने के बाद भी share price डाउन ही जाता रहा तो साल भर का रिटर्न भी आपको बहुत जल्द निगेटिव में ही देखने को मिलेगा। हालांकि इसकी संभावना कम है क्योंकि जिस सेक्टर से कंपनी बिलोंग करती है इतना बुरा दिन इसका नहीं आएगा, आप भरोसा रखिए। हालांकि देखेंगे वॉल्यूम इसमें अभी भी अच्छा खासा क्रिएट नहीं हो रहा है। देखिए एक दिन में 24 लाख, दो दिन में भी 24 लाख, एक सप्ताह में भी 22 लाख, एक माह में 17 लाख। अगर थोड़ा सा देखें तो इस हिसाब से वॉल्यूम थोड़ा थोड़ा बढ़ रहा है, लेकिन कुछ खास तेज़ी अभी भी देखने को नहीं मिल रही है। और जब तक वॉल्यूम में अच्छा तेज़ी देखने को नहीं मिलेगा share price बहुत जल्दी बहुत ऊपर जाने के चांसेज नहीं है। उम्मीद है क्वार्टर फोर का रिजल्ट के बाद कुछ ठीक होगा। अभी देखिए क्या है कि एनालिस्ट यानी कि जो बाजार के जानकार हैं वो ये कह रहे हैं कि क्वार्टर फोर के रिजल्ट आने के बाद इस स्टॉक में पोटेंशियल देखने को मिल सकता है, मिल सकता है यानी कि अगर क्वार्टर फोर का रिजल्ट बढ़िया आता है तब मिलेगा, नहीं आएगा तो फिर दिक्कत बना रह सकता है। और कम्युनिटी सेगमेंट में भी देखेंगे तो 100% लोग इस कंपनी के शेयर्स को बाई करने के लिए सजेस्ट कर रहे हैं। तो मेरा आपको सुझाव रहेगा कि अगर आपके पास इस कंपनी के स्टॉक हैं तो कम से कम क्वार्टर फोर के रिजल्ट आने तक आप बने रहिए, होल्ड कीजिए। अगर अच्छा आता है तो आपको जरूर, अगर ऊपरी लेवल पर बाई करके फंसे हुए तो आपको प्रॉफिट हो सकता है। और थोड़ा सा अगर फंडामेंटल की बात करें तो देखिए फंडामेंटल कुछ बुरा नहीं है कंपनी का, ठीक है। इसका बुक वैल्यू है लगभग डेढ़ रुपये के आसपास, जो काफ़ी अच्छा बात है। पेनी स्टॉक का बुक वैल्यू अगर एक रुपये से अधिक है तो उससे परफेक्ट माना जाता है। इसके अलावा इसका जो रिटर्न ऑन इक्विटी यह भी देखेंगे तो अढ़ाई परसेंट के आसपास है, अढ़ाई परसेंट से ज़्यादा ही है। और रिटर्न ऑन कैपिटल इंप्लॉयड यह भी लगभग चार परसेंट के आसपास है, तो काफ़ी अच्छा है। मतलब वैसे तो रिटर्न ऑन इक्विटी दस परसेंट के आसपास होता तो काफ़ी अच्छा माना जाता, लेकिन पेनी स्टॉक रिटर्न ऑन इक्विटी देखेंगे तो निगेटिव होता है। उस मामले में देखें तो ये काफ़ी बढ़िया है, कम से कम इसका पॉजिटिव में है। कर्जा कंपनी के ऊपर सात करोड़ सैंतीस लाख का है, तो कुछ देखिए सात करोड़ सैंतीस लाख का कर्जा कुछ बड़ी बात नहीं है, जबकि देखेंगे इसके पास बाईस करोड़ चौवालीस लाख का रिजर्व भी है। और कंपनी का जो प्रॉफिट है, जिसको पीएटी कहते हैं, प्रॉफिट आफ्टर टैक्स, टैक्स देने के बाद जो मुनाफा होता है वह भी देखेंगे तो एक करोड़ बाईस लाख का है और यह क्वार्टर टू क्वार्टर बढ़ते जा रहा है। तो जब कंपनी का प्रॉफिट बढ़ रहा है, कंपनी के पास रिजर्व है, तो कर्जा कुछ खास मायने नहीं रखता है। और इसके अलावा जो कंपनी का असेट्स है तिरासी करोड़ बीस लाख का, यह भी धीरे धीरे बढ़ते जा रहा है। ओवरऑल फंडामेंटल सब ठीक है, जितना कंपनी का वैल्यूएशन है उसके हिसाब से परफेक्ट है। अब समझिए प्रमोटर्स भी इसमें है, लगभग साढ़े बीस परसेंट के आसपास इसमें प्रमोटर्स की हिस्सेदारी है। और पब्लिक के पास देखेंगे तो उनासी पॉइंट सात एक परसेंट की हिस्सेदारी है। हिस्सेदारी के मामला में भी ठीक है, जिसके पास जितना, हालांकि अगर इसमें किसी इंस्टीट्यूशन की हिस्सेदारी होती तो और भी ज़्यादा अच्छा होता, लेकिन नहीं है तो खैर कोई बात नहीं। अब अगर ओवरऑल बात करें करना क्या है, तो जैसे कि मैंने पहले ही कहा कि अगर आपके पास इस कंपनी के स्टॉक हैं तो आप क्वार्टर फोर के रिजल्ट आने तक इंतजार कीजिए। और कोई नया व्यक्ति अभी इसमें इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं उनके लिए भी मैंने बता दिया कि आप भी वेट कीजिए, क्वार्टर फोर का रिजल्ट आएगा उसके बाद ही आप इस स्टॉक में एंट्री लीजिएगा। तो उम्मीद करता हूँ मेरी बातें आपको समझ में आई होंगी, वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। फिर भी अगर मन में कोई सवाल है, कोई कन्फ्यूजन है तो आप हमसे comment में बातें कर सकते हैं। पर्सनली मुझसे जुड़कर कोई पूछना चाहते हैं, बातें करना चाहते हैं तो मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर लीजिए। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।